आपके साथ अपना एक रांडम डिनर रूटीन तो आज मेरा मंतली ग्रॉसरी दे था और मैं डीमाट से जो मेरा रूटीन का जो भी मैं समान लाती हूँ मैं लेकर आई थी मैंने अलड़ी एक वीडियो डाली हुई है मेरे चानल पर किस तरह का मेरा मंतली जो ग्रॉसरी होता वो दिखता है क्या क्या चीज़ें बेसिकली पार्ट होते हैं तो अपार्ट प्रॉम आल डोस जो नेसेसरी चीजें जो ग्रॉसरी का हर महिने का पार्ट होता ही है दाल चावल आठा वगेरा वो सब के अलावा आप लोग के कुछ क्वेस्टेंस थे कि मैं कौन से प्रॉड़क की कौन से चीजे इस्तमाल करती हूं तो वह वह मैं आपको यह मैं देखा हुँआ यह वह सब्सक्राइब दिखा है अगारी में देखा यह तो बनकर आपको आप सार ने मेरे थालीय का फार्ट होता है और मुझे यह राइस पर पर आप पसंद है कुछिए आप ब्रैंड में राइस लेने जाओगे तो स्वेक्लों कम से कोई भी राइस न तो मैं दो तीन किलो चावल जैसे कि आप देख रहे हैं यहां पर मैंने कुछ टू केजी जैसा ही लिया है तो इतना ही मेरा डबा है जिसमें में चावल रिती है तो यह आ जाएगा तो इसका क्वालिटी में बिल्कुल कोई कॉम्प्रमाइज नहीं है तो मैं पहले इंडिया तो इस बाइट वगेरा और चार मीनार मैंने तीन चार ब्राइंड यूज किया है लेकिन फिर मैं इस पर ट्राइग किया और यह मुझे सच में अच्छा लगा तो आई रेकमेंड आप डूज राइस ट्राइज त्राइज अच्छे ही होते है दूसर आप लोग जानना चाह उCar शुगर राएकमें बन जानना अच्छाव है तो सबस्क्रिट बन जासा बताइज लेकर लetrग स्टेए समी तंपने अच्छिवर है तो सब्सक्रिट्ट तो सब्सक्रिट जांना इस टो क्या होता है तो rather सु क्या उल्यूचा बूघ तो इस आप अप्रूप्रप्रस जान यह नट्राज काश्यूज है यह मैं दीमार्ट से लेकर आई हूँ इसके उपर लिखा तो है यह मुझे मिला है 426 का तो जो डीमार्ट के जो अपने प्रोडक्ट होते हैं जैसे कि यह है तो अगर मैं वहाँ पे दूसरी ब्रांड का कोई बुड़ा लूम तो उससे ही सस्ता होता है लेकिन आईरॉनिकली मुझे यह काफे सस्ता मिला दीमार्ट से जो अपने कैश्यू थे वह 500 प्लस थे और यह 426 है तो बहुत अच्छी डील थी तो मैंने यह ले गिया है और यह किश्मिश्च भी काफे सस्ता मिला है मैं पास अल्रड यह भी है लेकिन यह मुझे अच्छा अच्छा है यह बहुत अच्छा है यह जो चंक्स है यह पिलोज है बिसिकली यह मल्टी ग्रेन है आप इन्हें बच्चों को आज इस भी मंचिन के लिए दे सकते हो और दूर में भी दे सकते हो इस वेरी नाइस तेंग और यह आप लोग जानना चाहते है कि मैं जो बाटल लेती हो पा कहां लेती हूं तो मेरे वह प्ली लेती है वह इन फिर दीजशे लिए थी अब 320 रड़ाम मेर बाहां दिखे तो यह बहुत अच्छे है चिकने वकार्ज configurator में मुझे बहुत अच्छी लगए तो मैंने चाहह लेती है और यह कुछ दो कांग वाले साथ मैं आगी हूं किचिन में तो यह थोड़े से बर्तन हो गए थे चाय के बर्तन बेसिकरी और जो नाश्ता वगरा हम लोग ने किया था साथे साथ दूद का जो पतीला है वो भी मैंने खाली कर लिया है मलाई निकाल दिया है तो थोड़े से ही यह बर्तन है मैं इन्हें पहले दोलूँगी और पिर आगे का जो कुकिंग है वो शुरू करूँगी जब हम कुकिंग करते हैं तो उस वक सबजी वगरा भी दोनी रहती है तो मुझे अच्छा लगता है कि जो सिंख है वो क्लीन रहे जिससे कि अगर कुछ सबजी वगरा गिर गी तो वो ठाके मैं सीधे कच्रे में पेक सकूँ वरना अगर बर्तन रहेंगे और उसकी उपर सब करती हूं जहां तक पॉसिबल हो तो बस फटा फट पहले मैंने यह बर्तन दो लेने हैं और उसके बाद आज मैं बहुत सारे मेरे व्यूवर्स है रिक्वेस्ट कर रहे थे कि मैं गाजर का हल्वा कैसे बनाती हूं वो रेसेपी उनके साथ शेयर करूं गाजर का हल्वा यू बनाने के त्यारी शुरू करूंगी तो मैं आपको बता रही थी कि नॉट इन फामिलीज में बहुत सारी गाजर का हल्वा बनता है मेरी ममी खुद कुछ चार-पांच के लो गाजर का हल्वा बनाती थी मैंने यह बस चार गाजरे लिए और उनने भी फूट प्रसेसर में कर लीजिए तो मैंने बहुत ही थोड़ा सा दूद लिया है क्योंकि मैं एकदम इंस्टेंट वाला हल्वा बना रही हूं ममी मेरी जो हल्वा बनाती थी वो तो तीन तीन गंटे तक उस प्रोसेस में लगे रहते थे पर आज कहल उतना टाइम नहीं होता है सभी हाउस मेरे पास भी नहीं है आपके पास भी नहीं होगा किचन का काम एक तरफ बच्चों की जिम्मेदान या एक तरफ और अपने बच्चों को मैं खुद ही पढ़ाती हूं तो मुझे थोड़ा सा उनके हुंबक की तरफ भी धियान देना होता है तो उधर हलवा पकरा और मैं कर मल्टी टास्किंग मैं आज डिनर में बनाने वाली हूं मटर का निमूना तो यह रेसिपी आप में से कुछ लोग के बिल्कुल नहीं हो सकती है यह नाम एकदम नया हो सकता है आज मैं शेयर करूंगी कि मैं कैसे बनाती हूं तो उसके लिए जो हरे मटर होता है वो चाये होत तो उसे पकने में कुछ ज्यादा वक्त नहीं लगा मैंने डखकन डाल के इसको उबाल लिया है दूद में आप पानी में मत उबालिये गा इसको दूद में ही उबालेगा तो एक अच्छा साना एक फ्लेवर सा एड़ होने लगता है हल्वे को तो मैंने यहां लीती थोड़ पाउडर मिल्क 5-6-7 लगभग 3-4 कप जैसा यह जो मिल्क पाउडर है वो डाल दिया है क्योंकि यह इंस्टेंट हल्वा है तो दूद में इसको देर तक जो पकाते हैं और फिर उस तो जो वह मावा बनता है वह प्रॉसेस हम इलिमिनेट कर रहे हैं तो इसलिए सारे शॉर्ट जाएंगे और बन भी फटा फट जाता है तो यहां पर यह मिक्सचर अभी फिर से थोड़ा सा लिक्विड हो गया है तो यह जो दूद है अब मैं इसको पूरा खुश्क होने तक पूरा एवापरेट हो जाए तब तक में इस हल्वे को पकाऊंगी और अब इसको निरंतर च स्क्रेप करते रहें और अब अब धकन लगा कर नहीं पकाईए उपन पैन में पकाईए और पॉसिबली चलाते रही है तो देखे यह दिरे दिरे रिड्यूस हो रहा है तो जब भी आप घर में मिठाए बनाते हो तो उसमें एक जीज का ख्याल रखना बहुत जरूरी है कि अब चीनी किस वक डालते हैं टाइमिंग बहुत इंपॉर्टन्ट होती है जब आपकी मिठाए में लिक्विड है तो आप तब चीनी मढ डाले वरना उसको खुश करते करते मतलब वो उसका सूखा सा जो प्रॉपर टेक्च्चर है प्रॉपर फॉर्म आते आते वो चीनी च आपके घर के टेस्ट के हिसाब से कुछ लोग बहुत कम चीनी खाते हैं और कुछ लोग बहुत ज्यादा चीनी खाते हैं तो इसलिए मैं आपको कप्स में मेजरमेंट नहीं दे रहे हूं और कुछ जगाओं की चीनी काफी मीठी होती है और कुछ जगाओं की चीनी होती है तो आपके चीनी कैसी है और आपके घर का टेस्ट किया है उसके हिसाब से आप चीनी डाल लीजिए और एक इंपॉर्टन बात यहां पर कि जब भी आप सब्जीयों से कुछ भी मिठाय बनाते हैं तो थोड़ा सा मीठा अच्छा ही रखें वरना जो सब्जीयों का अपना एक टेस्ट आता है वह आपके मिठाय को रूइन कर सकता है तो चीनी डालके इसको चला लीजिए चीनी पिगल जाएगी तो हलवा फिर से थोड़ा सा रनी हो जाएगा पतला पतला हो जाएगा तो आप इसको निरंदर चलाते रहेए जब तक यह प्रॉपर हलवे का फॉर्म ना डालिएगा मैंने डालिया हरी लाइजी और साथी साथ कुछ मिक्स्ट चॉप्ट नट्स तो आप वालनट्स मुंफली पिस्ते भी ले सकते हो पर मेरे परसनल फेवरेट काजू और बादाम है और इसे में उपर से गार्णिश नहीं करूंगी हलवा पकने आएगा तो बस थ हल्वा लगबग पकने वाला ही है इसे चलाना ना छोड़े तो ही आप एकदम अंडरस्टैंड कर पाएंगे इसकी जो कंसिस्टेंसी है तो देखे मैंने ग्यास बंद कर दिया हल्वा मुझे से जादा गाड़ा नहीं करना है नहीं तो फिर चीनी के वज़े से जो मावा इस जाएगा वह अच्छा नहीं लगता है वैसे भी यह रखे रखे थोड़ा सा और थिक हो ही जाएगा तो अब मैं शुरुबात करूंगी मतर का नीमोना बनाने के लिए तो मतर का नीमोना हमेशा मस्टर ओल मी बनता है और मैं इस्तमाल कर रहे हूं कच्ची घानी तो कच्ची है तो आपकी प्रफरेंस के हिसाब से भी आप आलो को शेप दे सकते हो बस थोड़े से तेल में मैंने यह आलो को रोस्ट कर लेना है इस पे जब तक अच्छा सा लाल कलर आए और पक जाए तब तक और ब्लेंडिंग जार में मैंने ले लिए हारे मतर फ्रोजन मतर बिलकुल कुछ चंक्स होई इसमें दर दरा सा आप इसे पीस लीजे तो नीमोना में कुछ लोग उपर से पूरे जो अंखे मतर होता है वो भी डालते है पर मैं पूरा का पूरा जो पूर्शन है मतर का उसे पीस लेना प्रफर करती हूँ तो आप देख सकते किस तरह से चंकी है एक त अधरक लहसुन और हरा दनिया तो बस यह चार चीजे लेकर आप लगो आपको इसकी भी प्योरी कर लीनी है नीमोना में बेसिकली आरा मसाला ही जाता है सुखे मसाले बहुत जादा नहीं गलते हैं तो यहां आलू भी डेके कितने अच्छे लाल हो चुके और यह लग बग बस इन्हें में कडाई से अभी निकाल लूँगी और सेम तेल में मैं और तेल नहीं आड़ कर रहे हूं सेम तेल में जो मतर मैंने पीसी थी इसको मैं भून लूँगी तो इसको आपको लगातार चलाते वे भूनना है क्योंकि तोड़ा सा चिपकता है प्रफरेबली नॉन स अच्छे से बूनना बहुत ज़रूरी है इस प्रोसेस में 5-10 मिनट भी आपको लग सकते हैं डिपेंडिंग आपके मतर की क्वालिटी क्या है तो फुल फ्लेम पे मैंने इसे बून लिया है एक ड्राय हो गया मसाला आप देख सकते हो तो बस अब फाइनली निमोना जो होता सबसी वह बनाने के हम त्यारी शुरू करेंगे तो मैंने थोड़ा सा मस्टड ओल लिया है और इसमें मैं जीरा डाल के उसे तड़का लोंगी जीरा तर तड़ाय तो हींग डाली है और जो हरा मसाला मने पीसा था वह में डाल दूनी तो डखकन लगा के पका लोंगी क्योंक तरह से काटे जाते हैं इस टमाटो के हमें प्योरी तो बिल्कुल नहीं करनी है और महीन मत काटेगा क्योंकि यह निमोना का जो स्टाइल है टेक्शर है वह ऐसे ही होता है तो टमाटो डाले की बाद मैंने डाली है नमक थोड़ी सी थोड़ा सा धनिया पाउडर तो मिर्ची मैंने पहले ही ले ली थी तो मिर्ची मैं स्किप करूंगी आप चाहें तो हल्दी भी स्किप कर सकते हैं क्योंकि निमोना हमें हराई बनाना है और यह चावल मैं सोक कर दूंगी क्योंकि निमोना के साथ चावल बहुत अच्छा लगता है तो हल्दी मैं बता रही थी निमोन मतर उनको डालके अच्छे से मिला लूगी आप अच्छे से मतर को अभी मिला लीजे वना बाद में जब आप पानी आड़ करोगे तो गुटलिया पड़ जाएंगी और फिर उनको फोड़ना तोड़ा मुश्किल हो जाएगा तो देखें अच्छे से जो मिक्स हो चुका है या मिक्स्चर मैंने इसमें फ्राइट पटेटो जाड़ कर दिये हैं और कंसिस्टेंसी के हिसाब से में पानी डाल दूँगी रोटी की साथ खा रहें तो थोड़ा थिक रखिए बेसिकली चावल के साथ ही खाया जाता है और मैं इसके साथ चावल या रूटी की विज़रत नहीं है मैं ऐसे ही कटोरी में जैसे हम कडी खाते है ना ऐसे ही खा लेते हूं तो यह डाला है मैंने थोड़ा सा गरम मसाला नमक आप आपकी चोईस के हिसाब से आप कितना खाते हैं अगर अगर आपके जो मतर है वो ज्यादा मी नमोना त्यार हो गया है और अब मैं बना लूँगी चावल तो आज की थाली में सिर्फ नमोना और चावल में रखने वाली हो तोड़ा सालिड होगा लेकिन इसके साथ आपको छास या रायते की बिल्कुल ज़रुरत नहीं होती है या आज इस बहुत टेस्टी लगता है त और नौर्थ इंडियन फेवरिट गाजर का हलवा मेरे फैमिली का भी बहुत फेवरिट है और बहुत टेस्टी बना था प्लीस ट्राय आउट माय रेसिपी और यह मेरा फेवरिट निमोना मुझे जितनी कड़ी पसंद है उतना ही ज्यादा निमोना भी पसंद है तो बस यह अगे तक की थी मेरी आज की वीडियो उमीद करती हूं आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसे लाइक कीजिए अपने फ्रेंड और पामिली के साथ शेयर कीजिए और कॉमेंट बॉक्स में आपकी राय मुझसे सा जल्दी मिलती हूं एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए रखे अपना देर साला खयाल मुझे दीजे इजासत बाई बाई